Punjab के मलेरकोटला में आम आदमी पार्टी के नेता मोहम्मद अकबर की गोली मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक रंजिश के तहत वारदात को अंजाम दिया गया है। बताया जा रहा है कि आरोपियों ने काफी नजदीक से गोली मारी थी। फिलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। घटना CCTV में कैद हो गई है। Punjab के मलेरकोटला में आम आदमी पार्टी के म्यूनिसिपल काउंसलर की गोली मारकर हत्या का मामला सामने आया है। दरअसल आरोपियों ने उन्हें Gym के अंदर गोली मार दी थी। जानकारी के मुताबिक मोहम्मद अकबर को काफी नजदीक से गोली मारी गई थी। मलेरकोटला की वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अवनीत कौर सिद्धू ने कहा कि हमें सूचना मिली थी कि मोहम्मद अकबर Gym के अंदर आए थे, उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई है। पुलिस ने बताया कि अकबर को एक गोली लगी थी, इस वजह से उनकी मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस के मुताबिक शुरुआती जांच में सामने आया है कि ये रंजिश के तहत की गई वारदात है। पुलिस ने कहा, दो लोगों ने वारदात को अंजाम दिया है। दोनों आरोपी फिलहाल फरार हैं, उनकी तलाश की जा रही है। पुलिस लगातार दबिश दे रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.